इधार राजे में महतारी बंदन योजना के लिए फॉर्म भरने की प्रक्रिया फिर शुरू होगी चुनावी आचार सहिंता के चलते प्रक्रिया रुख गई थी लेकिन अब फिर फॉर्म भरने शुरू होगे महिला बाल विकास मंत्री लक्ष्मी रजवारे ने का है कि कुछ आए हुए हैं तो उसका निरिक्षार करवा कि आज इकाजियों के माध्यां से अगर आगर रहे हैं कि योजना बंद हो जाएगी लोग सबाते बाद ऐसा कुछ नहीं है उनको कोई मुद्द मिलता नहीं है सामने लाने के लिए भारती जनता पार्टी की सरकार वो चाह नोटा विरोध का माध्यम बनता जा रहा है यही वजाए कि 2024 लोग सबाचनौ में सर्गुजा संसदी सीट पर एक बार फिर नोटा तीसरे नंबर पर आया है 2014 के लोग सबाचनौ में नोटा को 31,104 वोट मिले थे 2019 में 29,265 वोट और 2024 के लोग सबाचनौ में 28,121 वोट और अब यह तीसरे नंबर पर है नोटा के प्रती जो लोग है वो जो तरह से दबा रहे हैं उससे सर्गुजा के जन प्रतिनिदी परिशान है समाज शास्रियों का मानना है कि जनता का विश्वास राजनेतिक दलों में कम हो रहा है जनता की अपेक्षाय पूरे नहीं होती है तो जनता जो जन प्रतिनिदी है उनके विरूद नोटा का विकल्ब चुनती है कहीं न कहीं ये जन प्रतिनिद्यों से नाराजगी नोटा में ज्यादा मताने का कारण है ये कहीं न कहीं हमारी जो प्रजयतान्तिक व्यवस्था है हमारा जो पॉलिटिकल सिस्टम है कहीं ऐसा तो नहीं की इस प्रतिनिद्यों को चाहे वो किसी भी राजनेतिक्दल से हो इस बात पर गंभीरता से विचार करना चाहिए इस बार इस बार लोगों ने ख्याल रखा कि उन्हें साइब दोनों प्रक्याशी पसंद नहीं आ रहे थे और जिसको भी विरोध प्रगट करने का भी तरीका बना करके रखा हुआ है सर्वुजा में नोटा को प्रती लगातार जागरुता बढ़ते जा रही है और इस चुनाओं में भी यही देखने को मिला नोटा का मिजाज लोग वोट डालने जरूर आ रहे हैं मगर किसी प्रत्यासी को वोट ना दे करके ना राज़ प्रगट कर रहे हैं हमको जो अप्रत्यासी दे रहे हैं दोनों राजमें की जल्के वो महमों प्रसंद नहीं है इसलिए हम हमारा यह विरोध प्रगटर दर्शन है बलावदा बाजार में सडक निर्मान में करोणों के भिष्टा चार का मामला सामने आया है कजडोल विकास खंड के पुटपुरा दाउना जर सडक मार को जोड़ने का काम हूरा है गाउं में करीब साले तीन करोण की लागत से पक्की सडक बनाई जा रही है ग्राम उन्हों ने सडक की गुड़वत्ता पर सावाल उठाए आरूप है कि निर्मान में खेत की मिट्टी का इस्तमाल कर लिया गया जो आप एक शक्रत कमजोर होती है शिकायत के बाद पी डबली जी अधिकारी ने नोटिस जारी कर जांच के आदेश दिये हैं मुंगेली में धान खरीदे में लाकों के गबन का मामला सामने आया उन्तालीस लाक से जादा के गबन के आरूप लग रहे हैं खरीदी केंदर के कम्पीटर आपरेटर पर एफ आई आर भी दर्ज की गई है अखरार धान खरीदी केंदर का ये पूरा मामला है अब सख्त कारवाई से गड़बड़ी करने वालों में हड़कम मचा हुआ है बलोदा बाजार में फिर से डायरिया का प्रकोप है पलारी विकास खंड में फिर से डायरिया के केस आए हैं लोगों को उल्टी दस्की शिकायत हुई छे से जादा मरीज अस्पताल में भरती है इतना ही नई डायरिया से सतर साल के बुज़ूर्ग की कल मौत हो गई थी पंद्रह दिन पहले ही पलारी ब्लॉक के कई गाउं में डायरिया फैल गया था तब पचास से जादा लोग डायरिया के शिकार हुए थे और अब एक बार फिर डायरिया फैल रहा है बलॉदा बाजार में जगडलपुर में विश्वकी सबसे बड़ी कुटम सरगुफा चार महीने के लिए बंद हो जाएगी समय पर मौनसून के बस्तर पहुंचने पर प्रबंदन ये फैसला लिया है कागेर घाटी राश्री उद्ध्यान में कुटम सरगुफा है से देखने के लिए हजारों के संख्या में परेटक यहां पहुंचते हैं बारिश में गुफा के अंदर पानी भरने का खत्रा बढ़ पानी भरने का खत्रा रहता है और अब बस्तर में यह माना जा रहा है कि वक्त पर ही मौनसून पहुंचेगा और यही वज़ा है कि अब यह फैसला लिया गया है कि मौनसून के चलते चार महीने के लिए इस गुफा को बंद कर दिया जाएगा कुटम सर गुफा है कांगेर और इसी के साथ इस बुलेटन में इतना ही खबर जारी रहेंगी झाल